नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है और पेश है इस वक्त राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान विधानसभा में बजट सत्र के ग्यारहवें दिन यानी शुक्रवार को विधायक सरकार से विभिन्न मुद्दों पर सवाल पूछ रहे हैं और सरकार के मंत्री सवालों के जवाब पेश कर रहे हैं। इस सत्र में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने 24 फरवरी को राज्य का पहला पेपरलेस बजट पेश किया था और अब तक बजट बहस में विपक्ष और पक्ष के नेताओं में कई घोषणाओं पर बहस हुई है। गुरुवार को मुख्यमंत्री ने कहा कि अपने इस बजट में कोई नया कर नहीं लगाया है, बल्कि विभिन्न मदों में 910 करोड़ रुपए की रियायतें दी है। इससे पहले सदन में चर्चा में भाग लेते हुए नेता प्रतिपक्ष गुलाबचंद कटारिया ने बजट की घोषणाओं पर कहा कि लोगों को खुश रखने के लिए आंकड़ेबाजी की गई है। वैश्विक महामारी कोरोना के चलते देश भर में कोरोना वैक्सीन अभियान जोर शोर से चल रहा है और इसी कड़ी में राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने एसएमएस हॉस्पिटल के आईएचडी सेंटर में लगवाई कोरोना वैक्सीन। इस दौरान चिकित्सा मंत्री रघु शर्मा भी रहे मौजूद। कोरोना वैक्सीन अभियान के दूसरे चरण की पीएम नरेंद्र मोदी ने वैक्सीन लगवाकर की थी शुरुआत। दिल्ली में नई बन रही संसद में ऐसी सुरंगें बनाई जा रही है जो अंडरग्राउंड रास्तों से पीएम आवास और उपराष्ट्रपति के घर तक जाएंगी। इससे आम लोगों को वीवीआईपी मूवमेंट के चलते परेशानी नहीं होगी और संसद के बाहर ट्रैफिक की आवाजाही सामान्य रूप से जारी रह सकेगी। सेंट्रल विस्टा के निर्माण योजना के अनुसार नया पीएम आवास और पीएमओ साउथ ब्लॉक की तरफ बनाया जाएगा। नया उपराष्ट्रपति चैम्बर नॉर्थ ब्लॉक में होंगे और इसके अलावा सांसदों के चैम्बर उस तरफ होंगे जहां ट्रांसपोर्ट और श्रम शक्ति भवन है। रिपोर्ट के मुताबिक ये सुरंगें सिंगल लेन की रहेंगी और इनका इस्तेमाल विशेष रूप से कुछ लोगों द्वारा ही किया जाएगा। बताया गया है कि चूंकि ये छोटे खंड हैं और ऐसे में संसद तक पहुंचने के लिए गोल्फ कोर्ट का इस्तेमाल किया जा सकता है। राष्ट्रपति भवन से इस तरह के लिंक की आवश्यकता नहीं बताई गई है। बीकानेर जिले में पानी पर अब पुलिस का पहरा रहेगा। 40 दिन तक पुलिस को पानी की एक एक बूंद की रक्षा करने का काम सौंपा गया है और इसके लिए आठ थानों कोलायत, बज्जू, पूगल, लूनकरणसर, नाचना, चूरू, मोहनगढ़, रामगढ़, खाजुवाला की पुलिस के साथ ही 30 आरएसी जवान भी तैनात रहेंगे। बीकानेर, चूरू, हनुमानगढ़, जैसलमेर के कलेक्टर एसपी इनकी निगरानी करेंगे। नहर पर संबंधित क्षेत्र के अधिशासी अभियंता, अधीक्षण अभियंता रेगुलेशन गश्त करेंगे और स्थिति बिगड़ने पर मुख्य अभियंता नहर, संबंधित क्षेत्र के एसडीएम और जिलों के एसपी कलेक्टर भी मैदान में उतरेंगे। 6 मार्च से इंदिरा गांधी नहर में सिंचाई का पानी पूरी तरह बंद हो जाएगा और इस वजह से यह स्थिति बनी है। पहली बार प्रदेश के एक से दूसरे जंगल में सांभर चीतल जैसे शाकाहारी जीवों को स्थानांतरित किया जाएगा। शुरुआत भरतपुर घाना पक्षी विहार राष्ट्रीय उद्यान से करीब 300 किलोमीटर दूर बाघों के लिहाज से संकट में आए कोटा मुकुंदरा से होगी। वन विभाग ने पहली कड़ी में 500 चीतल शिफ्ट करने के लिए राज्य सरकार को प्रस्ताव भेज दिया है और अभी तक विभाग की ओर से जंतुआलयों जैसी जगहों में पले सांभर चीतल को ही सीधे जंगल के सुपुर्द किया गया है और अब मूलतः साउथ अफ्रीका और इसके बाद मध्य प्रदेश में अपनाई जा रही बोमा टेक्निक के जरिए इन शाकाहारी जीवों को शिफ्ट करने की प्लानिंग है।
कोरोना वैक्सीनेशन की दूसरी डोज चौरासी दिन बाद अधिक इफेक्टिव के दावे के बाद प्रदेश में अब हेल्थ वर्कर्स दूसरी डोज लगवाने से कतरा रहे हैं। कंपनी की ओर से जर्नल में पब्लिकेशन के बाद स्थिति और भी विकट हो गई है। जिन लोगों का वैक्सीनेशन के लिए नंबर आ गया है, वे भी नहीं जा रहे हैं और अब जबकि दूसरी डोज लगवाने वालों में डॉक्टर्स की संख्या अधिक है तो वे किसी भी तरह 28 दिन में वैक्सीन लगवाने के लिए तैयार नहीं है। उनका कहना है कि अब तभी वैक्सीन काम नहीं के बराबर ही करेगी तो इसे लगवाने का क्या फायदा। विधानसभा में गुरुवार को शून्यकाल के बाद बजट पर बहस शुरू हुई, लेकिन जल्द ही यह बहस भाजपा कांग्रेस के नेताओं के बीच झड़प में बदल गई। भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सतीश पूनिया ने बहस में किसान कर्ज माफी, बेरोजगारी व जेके लोन अस्पताल में बच्चों की मौतों के मुद्दे पर बोलना शुरू किया, लेकिन कांग्रेस विधायक उन्हें लगातार बीच में टोकते रहे। इसे लेकर सदन में जबरदस्त हंगामा हो गया। नेता प्रतिपक्ष गुलाबचंद कटारिया ने कांग्रेस को चेतावनी देते हुए कहा कि सत्ता पक्ष अगर इसी तरह का व्यवहार करेगा तो हम एक ही दिन में हाउस नहीं चलने देंगे। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने सहायक अभियंता भर्ती 2018 के तहत मुख्य परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया है। सचिव शुभम चौधरी ने बताया कि आयोग ने मुख्य परीक्षा 3 से 5 दिसंबर 2019 तक कराई थी और इसका परिणाम और कट ऑफ मार्क्स जारी किए गए हैं। अभ्यर्थियों के साक्षात्कार के लिए अस्थायी तौर पर साक्षात्कार के लिए सफल घोषित किया गया है। विस्तृत आवेदन पत्र एवं साक्षात्कार की तिथि को लेकर शीघ्र सूचना जारी की जाएगी। सीकर क्षेत्र के खाटू लखदातार दरबार में शाम भक्तों की भीड़ बढ़ती जा रही है। मेले के दौरान कड़ी गाइडलाइन की घोषणा के चलते श्रद्धालु पहले ही बाबा के दरबार में निशान अर्पित करने लगे हैं और ऐसे में दिन प्रतिदिन बढ़ती भीड़ प्रशासन और पुलिस के लिए बड़ी चुनौती है। एक जरा सी चूक यहाँ कोरोना के संक्रमण को घातक बना सकती है और इसका असर न केवल खाटू कस्बे पर होगा बल्कि देश के सभी कोनों पर नजर आएगा। अब तक की व्यवस्थाओं और इंतजामों की स्थिति देखें तो हर जगह संक्रमण को फैलाने वाली चूक नजर आ रही है। कोचिंग सिटी कोटा में बदमाशों ने जमकर लूटपाट मचा रखी है। बदमाश नित नए तरीके अपनाकर लूट की वारदात को अंजाम दे रहे हैं। गुरुवार को भी देर रात गुमानपुरा और उद्योग नगर थाना इलाके में लूट और लूट के प्रयास की दो अलग अलग वारदातें हुई हैं। पहली वारदात में छावनी पुलिया के पास एक व्यक्ति से तीन बाइक सवार बदमाशों ने चाकू की नोक पर मोबाइल और पर्स लूट लिया और वहीं दूसरी वारदात में सेवन वंडर्स के पास एक व्यापारी के साथ लूट का प्रयास किया गया। इसमें लुटेरे सफल नहीं हो पाए। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने गुरुवार को फिर से प्रदेश के लिए घोषणाओं की बौछार की है। बजट बहस पर विधानसभा में जवाब के दौरान सीएम ने कई महत्वपूर्ण और बड़ी घोषणाएं की। गहलोत ने चिकित्सा और शिक्षा के साथ ही कृषि, राजस्व, गृह, पर्यटन और उद्योग जैसे विभागों के लिए महत्वपूर्ण घोषणाएं की हैं। बजट में छुटी घोषणाओं को सीएम ने अपने रिप्लाई में शामिल किया और पैंसठ बिंदुओं की घोषणाओं में हर विभाग और क्षेत्र को छूने का प्रयास किया।
विधानसभा में मुख्यमंत्री की ओर से पेश किए गए बजट पर सरकार का जवाब आने के बाद आज से सदन में अनुदान मांगों पर चर्चा शुरू होगी। आज पेयजल की अनुदान मांगों पर चर्चा होगी, जिसमें सत्ता पक्ष और विपक्ष के सदस्य अपनी अपनी बात सदन में रखेंगे। इससे पहले आज सदन की कार्यवाही सुबह 11 बजे प्रश्नकाल के साथ शुरू होगी। पहला सवाल राजस्व विभाग से जुड़ा है। विधायक लक्ष्मण मीना बस्सी विधानसभा क्षेत्र में रीको को भूमि का आवंटन का सवाल सदन में उठाएंगे। धौलपुर कोर्ट पेशे से रोडवेज बस में लौटते वक्त फायरिंग कर भागने की योजना 2 मार्च की साजिश 2 मार्च को खुद कुख्यात डकैत लुक्का ने ही रची थी, लेकिन प्लान में चूक ये हो गई कि उसके साथी बदमाश अपने साथ मिर्च पाउडर ले आए। इसकी जानकारी भी उसे नहीं थी और उसे छुड़ाने के लिए साथी बदमाशों ने जैसे ही चालानी गार्डों की आंखों में मिर्च पाउडर झोंका तो लुक्का हैरान रह गया और इससे उसकी आंखों में तेज जलन हुई और वह भाग नहीं पाया। लुक्का से पूछताछ में यह खुलासा हुआ। डूंगरपुर क्षेत्र में गीली लकड़ी तस्करी की सूचना पर वन विभाग की ओर से की गई नाकाबंदी को तीन दिन पहले एक ट्रक तोड़कर भाग गया। वन विभाग की टीम ने अनुबंधित वाहन के जरिए ट्रक का पीछा किया तो इस ट्रक को एस्कॉर्ट कर रही एक बोलेरो ने वन विभाग के वाहन को टक्कर मारी और कर्मचारियों से मारपीट का प्रयास करते हुए भाग गई। तीन दिन बाद पुलिस को रिपोर्ट देने के संबंध में वन विभाग के अधिकारियों का कहना रहा कि 28 फरवरी की रात 12 बजे आसपुर थाना क्षेत्र के पुंजपुरा काबजा मेन रोड के पास यह घटना हुई। जैसलमेर जिले लाठी कस्बे में लगातार अज्ञात बीमारी से हो रही भेड़ों व बकरियों की मौत के मामले में आखिरकार पशुपालन विभाग की नींद खुल गई है। विभाग की ओर से एक चिकित्सकीय दल लाठी में पहुंचा, जहां पर बीमार भेड़ों का उपचार शुरू किया और साथ ही बीमार भेड़ों का जांच के सैंपल लिए और वहीं मृत भेड़ों का पोस्टमार्टम किया तथा जांच के लिए नमूने लेकर लैब में भिजवाया गया है। लाठी कस्बे में पिछले एक सप्ताह से अज्ञात बीमारी के चलते भेड़ों की मौतें हो रही थी। लाठी कस्बा निवासी पशुपालक दोस्त मोहम्मद की एक सप्ताह में 30 से अधिक भेड़ें अज्ञात बीमारी के चलते काल का ग्रास बन गई हैं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।